हाँ दोस्तों नमस्कार। अपने JEE Main के पुराने साल के क्वेश्चन कर रहे हैं, इसमें 2019 2020 इसके जितने भी GOC में आए क्वेश्चन हैं सबको एक साथ आपके पास इसको पहुंचाने की कोशिश है। और ये बताया जाएगा कहाँ से क्या चीज़ कनेक्टेड है एनसीईआरटी से और इसको एनटीए कैसे आपको कनेक्ट करा रही है एनसीईआरटी से। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे GOC. जितने भी GOC में आए क्वेश्चन हैं 2019 2020 वो आपको इस पेपर में कराए जाएंगे। ठीक है, इससे NEET के बच्चों को भी फ़ायदा होगा और JEE Main का तो है ही है। ठीक है, तो NEET के बच्चे इसमें विशेष ध्यान देना क्योंकि ये क्वेश्चन ये सब आ सकते हैं और देखा गया है कि क्वेश्चन JEE Main के जो क्वेश्चन है वो रिपीट होते हैं, तो आपको इसको ध्यान देना है। तो ठीक है बेटा, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। The correct decreasing order of acidic strength. एक तो कुछ मुद्दा है, ध्यान से सुनो, डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग ये कोई मुद्दा नहीं है। अगर एरो ऐसे लगाया ना, ऐसे एरो लगाया तो इसका मतलब इसका अधिक है। कई बच्चे बेचारे इसमें परेशान रहते हैं कि सर डिक्रीजिंग है इंक्रीजिंग है। एरो ऐसे दिया हो तो इसका मतलब ए बी सी ऐसे लिखा है ना, तो ये अधिक है। ठीक है, तो क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में कहाँ से, देखो एसिडिक स्ट्रेंथ पर, देखो अपने तो कॉपी में जब क्लास चलती है तो बहुत सारी चीज़ें कराई जाती हैं एसिडिक स्ट्रेंथ पे, बेसिक स्ट्रेंथ पे, लेकिन एसिडिटी कहाँ से कनेक्टेड है, ये है कार्बोक्सिलिक एसिड चैप्टर में जाओ आप, वहाँ एक एसिडिक स्ट्रेंथ की एक लाइन पूरी दे रखी होगी। ठीक है ना, वहाँ अपने कॉपी में कराते हैं aromatic acid is more acidic than aliphatic acid, और एरोमेटिक एसिड से फॉर्मिक। तो हम यहाँ बात करते हैं कौन सा है एरोमेटिक एसिड। पहले इसकी थ्योरी थोड़ी सी सुन लो। Aromatic acid is more acidic than aliphatic acid, और एरोमेटिक एसिड से कौन अधिक होगा, फॉर्मिक एसिड। ध्यान से सुन लो पहले बात, एरोमेटिक एसिड, एलिफेटिक, और एरोमेटिक से अधिक कौन है, फॉर्मिक। और इससे अधिक कौन सा होगा, इससे अधिक होगा सी एच टू, और यहां कोई लगा होगा माइनस आई, ये उससे अधिक हो जाएगा। बात समझ रहे हो, ये उससे अधिक होगा। अब जैसे जैसे माइनस आई ये बढ़ता जाएगा, माइनस आई का ऑर्डर डीएनपी होगा रूल सब इसमें अप्लाई करते हुए N R three plus S R two N S three N O two C N C H O C O H fluorine chlorine bromine iodine O R O S triple bond double bond single bond H hydrogen is known as zero inductive effect. बोलो सही है। तो एरोमेटिक, एलिफेटिक में एरोमेटिक, अब इससे भी कम कौन होंगे? जैसे जैसे प्लस आई बढ़ाते जाओगे एसिडिटी कम होती जाएगी भाई, कम होती जाएगी। और इधर जैसे जैसे माइनस आई, अब NO2 है, CN है, तो NO2 का माइनस आई अधिक होता है तो उसकी एसिडिटी और अधिक हो जाएगी। बोलो ठीक है। तो अब यहाँ क्वेश्चन पे आते हैं, इधर आ जाओ, ये मिटा दें, ये थ्योरी देख ली और फिर अपने एनसीईआरटी एक बार खोलना, उसकी सीरीज देख लेना, ठीक है। चलो इधर आ जाओ। अब COH, COH तो सब में कॉमन है, देख रहे हो, C H two C O H, C H two C O H, C H two C O H common है। इसके साथ ग्रुप लगा है C L, N O two, F, C L, simple सी बात है। तो C H two C O H सब में डिस्टेंस सेम है, तो हमें simple D N P, distance same है, डी एन पी रूल की बात करेंगे। डिस्टेंस सेम है तो क्या देखना है, नंबर, नंबर भी सेम है तो क्या देखना है, पावर। जितना अच्छा माइनस आई इफेक्ट होगा एसिडिटी उतनी ही अच्छी होगी, ठीक है। तो सी एच टू, अब माइनस आई की बात, माइनस आई यहां पे जो ग्रुप लगा रखे हैं, एन ओ टू लगा रखा है, सी एन लगा रखा है, एफ लगा रखा है, सी एल लगा रखा है, यही तो लगा रखा है। तो N O two C N minus I का ऑर्डर लिखवाया जा चुका है अपने मॉड्यूल में ही, CLC के मॉड्यूल में दे रखा है। एन ओ टू फिर सी एन फिर एफ फिर सी एल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आंसर, माइनस आई का ये ऑर्डर है, किसका ऑर्डर है, माइनस आई का ऑर्डर है। तो सबसे अधिक एन ओ टू फिर सी एन फिर एफ फिर सी एल, कौन सा आंसर हो जाएगा, सेकंड। बोलो बेटा, सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना, कर सकते हो सभी, NEET में भी आ सकता है ये क्वेश्चन, कोई ऐसा टफ क्वेश्चन तो है नहीं, तो ऐसे क्वेश्चन NEET में भी रिपीट होंगे, ठीक है। नेक्स्ट, फिर शानदार क्वेश्चन, निम्न में कौन प्रबलतम अम्ल है, which amongst the following is the strongest acid. अपने CLC मॉड्यूल में चलते हैं, वहां C H C L three और सी एच एफ थ्री एक क्वेश्चन है, पहले तो हम इसके बारे में बात कर लें। यहां से H निकालोगे तो ये हो गया C C L C L C L minus charge. यहां से H निकालोगे C minus F F F. Chlorine में वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो ये इसमें इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज हो गया, तो इस कारण C H C L three C H F three से अधिक एसिडिक होगा। हमने गौर किया, क्या पता यही क्वेश्चन पूछ ले, इसलिए हमने C H C L three C H F three. अब यहां पे दे रखा है C H B R three, C H I three, C H C L three, C H C N whole thrice, C L इसमें दे रखा है सी एल, हम्म, लेकिन यहां जो होता है ये वीक बैक बॉन्डिंग होता है, वीक बीबी। कैसी बीबी, बैक बॉन्डिंग कैसी है, वीक है, इसलिए। और C H B R three C H I three बहुत स्ट्रॉन्ग माइनस आई नहीं है, लेकिन यहां देखो ये C H C N C N C N, ये तीनों स्ट्रॉन्ग माइनस आई है, स्ट्रॉन्ग माइनस आई, तो ये वीक बैक बॉन्डिंग पर भी डोमिनेंट हो जाएंगे। तो इसलिए मोर एसिडिक कौन सा होगा इसमें, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिडिक कौन होगा, C H C N whole thrice. कौन सा होगा, सी एच सी एन का होल थ्राइस। ठीक है, बोलो। तो आराम से एक एक क्वेश्चन करते हुए चलना है। आंसर इसमें क्या हो गया, सेकंड। कोई दिक्कत? और कोशिश बेटा, बेटा ध्यान से सुनो, कोशिश ये करो कि जैसे क्वेश्चन दिया गया ऐसे आप तुरंत पॉज कर लो इसको, अपने खुद करो। जो अच्छे बच्चे हैं तुरंत जल्दी जल्दी इसको कर लिया, पूरा पेपर निकल गया, समझ गए। फिर उसके बाद से देखो यहाँ है, निम्न एमीन को क्षारकता के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी। क्या कह रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी। ठीक है, बेसिसिटी एन कंटेनिंग कंपाउंड के चैप्टर में है, उसको तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। जनरली ध्यान से सुनो, जनरली रेजोनेंस बेसिसिटी को कम करता है, जनरली रेजोनेंस बेसिसिटी को कम करता है, लेकिन H plus लेने के बाद अगर जो रेजोनेंस में है तो बेसिसिटी क्या हो जाएगी, अधिक हो जाएगी। तो जनरली रेजोनेंस बेसिसिटी को क्या करता है, कम करता है। अब देखो ये है पिरिडीन, पायरोल और ये सिंपल एमीन है जिसमें कहीं कोई रेजोनेंस नहीं है। इसका भी लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, अब इन दोनों में लोन पेयर फर्स्ट और थर्ड में लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, नहीं कर रहा ना, सेकंड में रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, इसलिए तो सेकंड तो सबसे लेस बेसिक हो गया। अब फर्स्ट और थर्ड की बात करते हैं तो इसमें हाइब्रिडेशन क्या है, S P one P two, S P two.
इसमें हाइब्रिडेशन क्या है? sp3। एस करेक्टर बढ़ेगा तो बेसिटी क्या होगी? कम होगी। एस करेक्टर बढ़ने से S character percentage of S directly proportional to क्या होता है? एसिडिटी, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होगा? बेसिसिटी। तो एस करेक्टर बढ़ेगा तो बेसिसिटी क्या होगी? कम होगी। तो सबसे कम तो हो गया सेकेंड ड्यू टू रेजोनेंस, और फर्स्ट और थर्ड एस करेक्टर किसमें अधिक है? इसमें एस करेक्टर अधिक है तो बेसिटी इसकी क्या होगी? कम होगी। भाई एस करेक्टर इसमें क्या है? एस परसेंटेज कितना है? 25, और इसमें एस कितना है? लगभग 33.33, यही तो है। तो एस करेक्टर बढ़ेगा बेस, लेकिन रेजोनेंस सबसे कम, तो सबसे अधिक बेसिटी किसकी हो जाएगी? थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर सेकंड। तो फर्स्ट और थर्ड में डिसाइड करने के लिए क्या देखना है? एस करेक्टर, ठीक है। तो आंसर थर्ड फर्स्ट सेकंड कहां दे रखा है? थर्ड फर्स्ट सेकंड फोर्थ में, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट ये है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में कौन सा एरोमेटिक नहीं है। पहले एरोमेटिक की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। एरोमेटिक कंडीशन इसकी क्या होगी? कंडीशन पहला कंपाउंड क्या होना चाहिए? साइक्लिक। दूसरा प्लेनर, तीसरा डीलोकलाइजेशन, और fourth number follow Huckel rule. Huckel rule क्या होगा? Four N plus two pi electron होने चाहिए, where n equal to zero one two three etcetera. यही बात है, ठीक। अब आ जाओ, पहली दूसरी तीसरी में से कोई कंडीशन फेल हो तो कंपाउंड क्या होगा? Non aromatic. पहली दूसरी तीसरी ये पास हो, फोर्थ कंडीशन फेल हो जाए तो कंपाउंड क्या होगा? Anti aromatic. और चारों कंडीशन फेल हो तो कंपाउंड क्या होगा? एरोमेटिक। एक्सेप्शन वगैरह अलग चीजें हैं, इतना तो आपको ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। तो मेन मूल क्वेश्चन पे आते हैं, कौन सा एरोमेटिक नहीं है, चेक करते हैं। पहली कंडीशन सही है, दूसरी कंडीशन भी सेट है। दूसरी कंडीशन क्या है?
प्लेनर वाली है, तीसरी डीलोकलाइजेशन भी है, चौथी फोर एन प्लस टू, हाँ यहाँ पाई इलेक्ट्रॉन की भी जानकारी ले लो, one double bond equal to two pi electron, positive charge zero pi electron, negative charge two pi electron. तो four n plus two equal to कितना हो, four, four n equal to two, n equal to क्या हो गया, वन बाई टू, क्या हो गया, पहला ही एंटी एरोमेटिक हो गया, तो एरोमेटिक नहीं है, यही एरोमेटिक नहीं है, पहले ऑप्शन में हो गया। इसमें चेक करोगे फोर एन प्लस टू कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, और सब चीजें, इसमें कितने pi electron, six pi electron, इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, six pi electron. Four n plus two equal to six, four n equal to four, n equal to क्या हो जाएगा, वन, तो कंपाउंड क्या हो जाएगा, एरोमेटिक। कर लोगे, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, आ सकते हैं ये, ठीक है। ये भी एनसीईआरटी से कनेक्टेड है। देखो अगर जो एक्वस मीडियम है, क्या है, एक्वस मीडियम, और सी एच थ्री का केस लिया जा रहा है तो क्या हो जाएगा, स्पटना, सेकेंडरी, प्राइमरी, टर्सरी, ये अमोनिया है, क्या है, अमोनिया, और ये क्या है, एनिलीन, क्या है, एनिलीन। रेजोनेंस होने से बेसिटी क्या होगी, कम होगी, तो एनिलीन सबसे कम। और सी टू एच फाइव का केस है तब तो क्या हो गया, स्टपना, याद आ रहा है बेटा। लेकिन यही गैस फेज होगा, गैस फेज, गैस फेज, तो प्लस आई इफेक्ट जितना अच्छा होगा बेसिटी उतनी अधिक, कोई स्टेरिक हिंड्रेंस काउंट नहीं करना है, ठीक है। अब इसमें मूल क्वेश्चन पे आते हैं, क्या कह रहा है मूल क्वेश्चन, ये कह रहा है कि इसमें ऑर्डर आप बताना है आपको बेसिटी की, तो इसमें तो है C two H five, C two H five दो, इसमें सी टू एच फाइव, इसमें तीन, देख रहे हो ना, यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस है, क्या है, स्टेरिक हिंड्रेंस, और ये क्या है, यही तो है benzene N H C S three, यहाँ क्या है, रेजोनेंस। तो रेजोनेंस आ गया तो ये तो सबसे कम बेसिक कौन होगा, रेजोनेंस, जिसमें रेजोनेंस आ जाए उसकी बेसिटी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। अब देखो कहां प्लस आई इफेक्ट है और स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है उतना, तो C two H five, C two H five, di methyl amine, di ethyl amine है ना, तो सबसे अधिक हो गया बी, फिर ए। अब सी में तो क्या है, स्टेरिक हिंड्रेंस, स्टेरिक हिंड्रेंस है तो H plus. हाँ एक बात और डाउट होता है बच्चों को कि इसमें तो sir gas phase solvent phase कुछ दे नहीं रखा है, तो जब कुछ भी ना दे रखा हो तो आप सॉल्वेंट फेज को ही मान के चलना है। तो बी ए, फिर क्या हो जाएगा सी, और लास्ट में क्या आएगा डी।
B A C D, ये प्लस आई इफेक्ट यहाँ अधिक है और एच प्लस आसानी से प्लस आई इफेक्ट इससे थोड़ा सा कम है, और यहाँ क्या है स्टेरिक हिंड्रेंस, और इसमें क्या है रेजोनेंस, क्या है रेजोनेंस। रेजोनेंस बेसिटी को क्या करेगा, कम करेगा। रेजोनेंस बेसिटी को क्या करेगा, कम करेगा। तो कम करेगा तो बेसिटी इसकी कम हो जाएगी सबसे अधिक। बी ए सी डी कौन सा आंसर है, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट बात पे चलते हैं। ये पूरा क्वेश्चन फिनॉल एसिडिटी हमने कहा तीन जगह से पढ़नी है आपको, कहां कहां से, तीन जगह कहां कहां से, एक हाइड्रोकार्बन एल्काइन, दूसरा एल्कोहल फिनॉल और तीसरा कार्बोक्सिलिक एसिड। देखो कार्बोक्सिलिक एसिड का एक क्वेश्चन दिया एनटीए ने, एनसीईआरटी से कैसे कनेक्ट है, और दूसरा फिनॉल वाले चैप्टर से सीधे उठाया है। दूसरा किससे उठाया है, फिनॉल के चैप्टर से। तो हम इसमें पीके पूछ रखा है, मतलब एसिडिटी का उल्टा, हम के की वैल्यू, एसिडिटी की वैल्यू, एसिडिटी के के डायरेक्टली और पी के के क्या होगा, इनवर्सली। पहले तो ये बात समझ गए, एसिडिटी के के डायरेक्टली, पी के के इनवर्सली। चलो अब यहां देखो, ये सिंपल फिनॉल है, यहां क्या है माइनस एम, यहां क्या है माइनस आई, यहां क्या है प्लस एम। ये बात तो सबको पता है। तो acidity minus M plus M minus I plus I, ठीक है, बोलो तो सबसे अधिक एसिडिक कौन होगा, बी। एसिडिटी का पहले ऑर्डर लिख लें, एसिडिटी क्या होगा, बी, फिर सी, फिर ए, फिर डी, बी सी ए डी, यही तो हुआ। अब ये तो हो गया एसिडिटी, मतलब ये किसकी वैल्यू है, के की। पी के क्या होगा, अपने से क्या पूछा है, पी के, तो D A C B, D A C B कौन सा आंसर है, D A C B, D A C B कौन सा आंसर है, फर्स्ट ही है डी ए सी बी। अपने को क्या करना है, ये हमने एसिडिटी के की वैल्यू निकाली और पूछा क्वेश्चन में क्या है, पी के, तो डी ए सी बी। बोलो सिंपल क्वेश्चन था, माइनस एम प्लस एम लिखा, माइनस आई लिखा, एसिडिटी निकाल ली, उसी का उल्टा क्या हो जाएगा, पी के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत सा सिंपल क्वेश्चन, एरोमेटिक बताना है इसमें, कौन सा एरोमेटिक नहीं है ये बताना है। तो चेक कर लो, वही जो हमने एरोमेटिक के भी थ्योरी बताई, पहले इसको एक एक को चेक करते हैं। साइक्लिक है, प्लेनर है, और यहाँ four n plus two equal to two, n equal to क्या आ गया, जीरो। ये कंपाउंड क्या होगा, एरोमेटिक। इसमें देखो हाइब्रिडेशन इसका क्या हो गया, एस पी थ्री, ये क्या हो गया, नॉन एरोमेटिक। ठीक है, फोर एन प्लस टू, इसमें चेक कर लो, four n plus two equal to दो चार छः आठ, four n equal to six, n equal to three by two, anti aromatic, aromatic नहीं है। इसका भी हाइब्रिडेशन क्या हो गया, तो पहला ही सिर्फ एरोमेटिक है और एरोमेटिक नहीं है। पहले ये देख लिया, तो आंसर इसमें क्या होगा, इसको मिटाते हैं, आंसर बी सी डी। यही पूछा है कौन एरोमेटिक नहीं है। बोलो next question, the correct order of acidic strength. Acidic strength अम्लीय सामर्थ्य का क्रम। ये भी क्वेश्चन कहां से है, एनसीईआरटी। हाइड्रोकार्बन उठाओगे, तीन लाइन एसिडिक स्ट्रेंथ की दे रखी है, वो यही है। बात समझ गए? इसलिए कह रहे हैं बेटा JEE Main के लिए तो एनसीईआरटी पहला एग्जाम JEE Main होगा उसको, और एनटीए इसी से कनेक्ट करे। JEE Main में तो मे-, मेडिकल के लिए तो ये फायदा है कि ये पूछा नहीं गया अभी, सीधे हूबहू रिपीट हो जाएगा। और आठ आठ सोलह पेपर कौन इतना देखता है, तो आप सीधे इन सब क्वेश्चनों को मेडिकल और बच्चों तो खूब बड़े ध्यान से करना। और हमें ध्यान है, अगर जो अंकित मौलाना आजाद वाला ये बात सुन रहा होगा तो अपने जब गाड़ी में गए थे जयपुर में जब पेपर करा रहे थे तो उसके ऑर्गेनिक का एक सिंगल यही क्वेश्चन गलत हुआ था, ध्यान हो तो बताना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन गलत हुआ था उस बच्चे का, और वो हमारे यहाँ का टॉपर बच्चा था, अच्छा बच्चा था, उसके वन रैंक की पोजीशन के हम लोग, लेकिन एक क्वेश्चन ये उसका गलत हुआ था। तो ध्यान है ये क्वेश्चन हमें, ये मेडिकल में आया था, ये इसमें रिपीट हुआ है। तो पहला तो S character, percentage of S character directly proportional to acidity. Organic में बहुत टफ टफ क्वेश्चन उसने सही कर दिए थे, ये क्वेश्चन गलत हुआ था, इजी की वजह से गलत हो गया। तो यहां देखो इसका हाइब्रिडेशन क्या है, एस पी, इसका हाइब्रिडेशन क्या है, एस पी, और इसका हाइब्रिडेशन क्या है, एस पी टू। तो ये तो बात तय हो गई कि H C triple bond C H और ये अधिक एसिडिक हो गए। बोलो हाँ कि ना, सही है। अब इन दोनों में डिसाइड करने के लिए यहां क्या लग गया, प्लस आई इफेक्ट। क्या लग गया, प्लस आई। एस करेक्टर कम है तो एसिडिटी कम है, ये तो कम हो गई, लेकिन इन दोनों में डिसाइड क्या देखोगे, प्लस आई, तो सबसे अधिक हो जाएगा S C triple bond C H, C S three C triple bond C H और फिर C H two double bond C H two. कौन सा होगा आंसर? आंसर इसमें कौन सा है?
S C triple bond C H, ये आ गया फोर्थ वाला। बोलो भाई सही है? नेक्स्ट कर लोगे, ये सिंपल क्वेश्चन है। फिर वही बेसिटी, क्षारीयता का घटता क्रम, ठीक है, चलो ठीक है। अभी हमने जब बेसिटी शुरुआत की थी तो हमने वो लाइन बोली थी, एक्वस फेज में सी एच थ्री के केस में इस पटना, सी टू एच फाइव वाले के केस में इस पटना इस टपना, लेकिन यहां टर्सरी वाला दिया ही नहीं है, तो सबसे अच्छा हो जाएगा di methyl C two H five whole twice N H. हम्म, फिर प्राइमरी वाला C two H five N H two, और फिर अमोनिया, एनिलीन भी इसमें देने रखा, ठीक है ना। तो ये कौन सा आंसर है? फोर्थ है। कौन सा है? फोर्थ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सी एच थ्री केस में इस पटना एक्वस मीडियम, इस अपना गैस फेज है तो कुछ नहीं देखना, सबसे अधिक प्लस आई इफेक्ट, और फिर रेजोनेंस बेसिटी को कम करेगा। हो गया आंसर, ये हो गया, कोई दिक्कत नहीं। Next question number ten, question number ten बहुत शानदार क्वेश्चन है, न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर है। हम्म, न्यूक्लियोफिलिसिटी सुन लो, न्यूट्रल और चार्ज में कौन सा वाला होगा? चार्ज वाला, ठीक, न्यूट्रल वाला कम, और दोनों पे चार्ज है तो प्लस आई, जैसे मान लो ये आ गया C S three O minus, ये वन डिग्री की बात कर रहे हैं बस, बहुत थ्री डिग्री की बात नहीं कर रहे हैं, तो स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाएगा भाई। तो दोनों में चार्ज है तो प्लस आई इफेक्ट न्यूक्लियोफिलिसिटी को बढ़ाएगा, क्योंकि वो धक्का देगा तो निगेटिव चार्ज बढ़ जाएगा, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी उसकी बढ़ जाएगी। दूसरा तो हम कंबाइंड मैटर लिखते हैं, पहले तो निगेटिव वाला ले लेते हैं, उसमें भी कंसीडर प्लस आई वाला, और फिर ये नॉर्मल वाला, negative normal negative normal negative, plus I वाला अधिक हो जाएगा। फिर रेजोनेंस न्यूक्लियोफिलिसिटी को क्या करता है? कम करता है, फिर रेजोनेंस वाला, और फिर लेते हैं हम न्यूट्रल, क्या लेते हैं? न्यूट्रल, ठीक है। तो भाई देखो इधर, इसमें रेजोनेंस है, इसमें भी रेजोनेंस है, इसमें मोर रेजोनेंस है, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी इसकी कम होगी। ये हो गया न्यूट्रल, देखना बेटा, ये हो गया न्यूट्रल, और ये हो गया चार्ज जिसमें नो रेजोनेंस, नो रेजोनेंस, तो सबसे अधिक कौन हो जाएगा? OH माइनस। बोलो सबसे अधिक OH माइनस, बोलो सबसे अधिक OH माइनस, फिर OH माइनस। अब दो में रेजोनेंस है, इसमें रेजोनेंस कम है, तो C S three C O minus, फिर C S three S O three minus, और फिर ये तो फिर न्यूट्रल वाला एच टू ओ। ऐसा कौन सा है ऑप्शन में देख लो, सबसे अधिक ओ एच माइनस मतलब डी, डी सबसे अधिक, फिर डी के बाद ए, ए के बाद सी, फिर बी। कौन सा आंसर हुआ? टेंथ का क्या हो गया? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है, समझ के बात, थ्योरी बता दी, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिसिटी का एक चार्ट खाका तैयार है, निगेटिव चार्ज उसमें प्लस आई वाला, फिर जैसे जैसे रेजोनेंस बढ़ेगा न्यूक्लियोफिलिसिटी कम होगी, और लास्ट में किसको टिका दोगे? न्यूट्रल, लास्ट में न्यूट्रल, ठीक है। नेक्स्ट मैटर करते हैं, इसमें क्या पूछा है? पी के बी। क्या पूछा है? पी के बी, मतलब हम के बी निकाल लें, के बी मतलब बेसिटी का ऑर्डर निकाल लें, उसके बाद हम उल्टा कर देंगे, वो क्या हो जाएगा? पी के बी, ठीक है, यही तो है। तो बेसिसिटी प्लस एम के डायरेक्टली माइनस एम के इन्वर्सली, ये बात तो पता है, प्लस आई माइनस आई, लेकिन यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस को ये तो सब में बेंजीन है तो प्लस एम के डायरेक्टली माइनस एम के इन्वर्सली, ये क्या हो गया? बेसिसिटी, ठीक है। अब देखो, ठीक है, एन ओ टू और उसमें डी वाला ये सी एच थ्री होना चाहिए यार, ये सी एच थ्री कर लेना है, ये सी एच थ्री, ठीक है। अब प्लस एम के डायरेक्टली है, ठीक है, तो यहां पे देखो ये क्या है? प्लस एम, ये क्या है? प्लस एच प्लस आई, ठीक है ना, प्लस एच प्लस आई, ये क्या है? माइनस एम, और इसमें माइनस आई कंसीडर करोगे, ठीक है ना। तो सबसे अधिक कौन हो जाएगा? बी, बेसिटी सबसे अधिक बी, बी के बाद डी, डी के बाद ए, फिर सी। ये कौन सा ऑर्डर लिखा हमने? केबी का लिखा, मतलब बेसिसिटी का ऑर्डर लिखा। हाँ, ये ग्रुप तो सब में सेम है और ग्रुप सब में सेम है, और मैं परेशानी मत होना कि बड़ा सा क्या लिखा है, कुछ नहीं, रिंग से देख लिया हमने सीधा, ठीक है। अब बी डी ए सी, ये तो क्या हो गया? बेसिटी का। अपने को क्या लिखना है? पी के बी, तो इसका क्या कर दोगे? उल्टा, मतलब क्या आ जाएगा? सी ए डी बी। दोबारा देख लो क्वेश्चन को, बेसिटी हमने निकाल दी, बेसिटी का उल्टा कर दिया तो वो क्या आ गया? पी के बी।
ठीक है, एक बार दोबारा देख लो, आंसर क्या हो गया इसका, C A D B second. Answer क्या हो गया, सेकंड। ठीक है, देख लो एक बार बात इसकी, देख लो यहां क्या है, सिंपल प्लस एम, यहां सी था प्लस एच प्लस आई, यहां माइनस एम और वो भी माइनस आई की तरह कंसीडर करोगे तो उतना नहीं कम करेगा, तो सबसे अधिक बढ़ाएगा ये, फिर ये के बी बेसिटी, और उसका उल्टा कर दोगे वो क्या आ जाएगा, पी के बी। बोलो, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, शानदार बात। इन द फॉलोइंग, निम्न यौगिक में, निम्न यौगिक में प्रोटोनीकरण के लिए अनुकूल स्थल है, प्रोटोनीकरण के लिए अनुकूल स्थल है, तो प्रोटोनीकरण के लिए अनुकूल स्थल वही होगा ना, वही होगा जो रेजोनेंस में नहीं होगा। अनुकूल वही होगा जो लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, जो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ध्यान से सुन लो, वही क्या होगा, अनुकूल होगा। ठीक है, अब देखो कौन रेजोनेंस में जा रहा है, ये रेजोनेंस में जा रहा है और ये रेजोनेंस में जा रहा है, ये दोनों रेजोनेंस में जा रहे हैं। JEE मेन के बच्चों को तो ये इस पर JEE मेन लिखा हुआ है बहुत शानदार तरीके से, तो वो तो इसको देखेंगे। NEET के बच्चे हमारे बहुत ध्यान से देख रहे हैं, सीधे क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, सीधा, कोई इसमें चेंजिंग नहीं होगी, सीधे टिका देंगे सब। तो, तो ये रेजोनेंस में, ये रेजोनेंस में है, तो ये अनुकूल नहीं होगा। कौन कौन रेजोनेंस में, हाँ याद करना, डबल बॉन्डेड एटम पर लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं होगा। थोड़ी सी बात यहाँ हम जानकारी दे दे रहे हैं, ये है, ये है, याद आ रहा होगा बच्चों, याद आ रहा होगा, याद आ रहा है। डबल बॉन्डेड एटम पे लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है, क्योंकि अगर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर गया तो इसका हाइब्रिड, तो ये स्ट्रक्चर हाइब्रिडेशन क्या हो जाएगा, तब इसको काउंट नहीं करोगे, हाइब्रिडेशन एसपी स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, लीनियर, रिंग टूटने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक है ना, अपने किसी को तोड़ना नहीं है, तो ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, तो यहां देखो वही चीज, डबल बॉन्डेड एटम है, वही कॉन्सेप्ट ही उठा लिया है, ये नोट करके लिखाया जाता है कि डबल बॉन्डेड एटम पे लोन पेयर हो तो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो यही प्रोटोनीकरण के लिए अनुकूल स्थल है। बोलो, ठीक है, बोलो, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का कॉन्सेप्ट आ जाएगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, देखो नेक्स्ट पे, नेक्स्ट में आ रहा है निम्नलिखित यौगिक के लिए पी के बी का बढ़ता क्रम, the increasing order of P K B for the following compound will be. ठीक है, शानदार क्वेश्चन है। एक इसमें कॉन्सेप्ट याद रखो ग्वानिडीन का, क्या वो कौन सा, ग्वानिडीन। याद करो जो H plus लेने के बाद ग्वानिडीन वाले कॉन्सेप्ट में याद है, ये है double bond N H N H two N H two, याद आ रहा है, ग्वानिडीन। H plus लेने के बाद वो रेजोनेंस में जाता है, रेजोनेंस बेसिटी को कम करता है, लेकिन H plus लेने के बाद वो जा रहा है, इसलिए उसकी बेसिटी अधिक होगी। तो कहीं भी ग्वानिडीन है तो वो सबसे अधिक, ग्वानिडीन टाइप का केस हो, मतलब एन एच, ध्यान सुनो, N H two, N H या N double single double से अटैच है तो समझ लेना बेसिटी उसकी सबसे अधिक, ठीक है ना। और जितना अधिक होगा, जैसे यहां बात करना N H two C double bond N H और एन एच टू ये लिखा, और एक लिख दिया हमने C S three C double bond N H N H two ये लिखा, ठीक है ना। अब इसमें देखो ये तीन N H two N H है ना, ये एच प्लस लेने के बाद रेजोनेंस में इधर दो ही होंगे, तो इसमें इसमें ये अधिक बेसिक होगा। याद आ रहा है, ग्वानिडीन का कोई विकल्प नहीं, सबसे अधिक बेसिक। तो उस टाइप का केस यहां भी है, हमसे यहां भी थोड़ा धोखा दिया है पी के बी। ये ध्यान देना है बेटा कि पी के बी दिया हो तो जल्दीबाजी नहीं करना है, आपको बेसिटी पहले निकाल दो, के बी निकाल दो, हाँ, फिर पी के बी आ जाएगा। तो ये बात हो गई। अब देखो N H two N H कहां डबल सिंगल डबल से ज्यादा अटैच है, ये देखो तीन है, ग्वानिडीन टाइप का कंपाउंड है, तरह का है, तो सबसे अधिक बेसिक बेसिसिटी या केबी, पीकेबी तो इसका क्या हो जाएगा उल्टा, सबसे अधिक हो गया बी, सबसे अधिक कौन सा हुआ बी, बी के बाद क्या हो जाएगा ए, और फिर ये सी, बी ए सी। अपनों से क्या पूछा है, अपनों से क्या पूछा है पी के बी, पी के बी, तो इसी का उल्टा कर देंगे सी ए बी, पी के बी क्या हो जाएगा सी ए बी। कौन सा आंसर है सी ए बी, फोर्थ वाला आंसर है, देख लो। ग्वानिडीन दिमाग में आनी चाहिए, फिर इस पे बात करें।
लिख लिया, होगी बात, देख लो इसको ध्यान से। ये N S, N S two single bond C S double bond N H, इसलिए सेकेंड नंबर, और ये तो डाइमिथाइल एमीन है। तो दिमाग में ये कंफ्यूजन नहीं रखना है कि रेजोनेंस बेसिटी को कम करता है, बिल्कुल कम करता है, लेकिन ग्वानिडीन टाइप का कंपाउंड है, H plus लेने के बाद वो रेजोनेंस से स्टेबलाइज हो रहा है तो उसकी बेसिटी बढ़ जाएगी। जैसे ग्वानिडीन टाइप का कहीं भी, तो दिमाग में एक N H two N H N, ये डबल सिंगल डबल से अटैच है तो उसकी बेसिटी सबसे अधिक, जितना अधिक अटैच है उतनी बेसिटी। दो एन एच ग्रुप है रेजोनेंस में है अधिक, तीन है तो और अधिक, ठीक है। तो सी ए बी हो गया। नेक्स्ट सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन है, निम्नलिखित एल्कोक्साइड के लिए स्थायित्व का सही क्रम है। The correct order of stability in the following alkoxide, following alkoxide, ठीक है। क्वेश्चन सिंपल है। अब देखो यहां रेजोनेंस है, एक तो गोल्डन रूल ध्यान से, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड को मोर स्टेबल, जैसे अभी C S three S O three minus और C S three C O minus, तीन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे है तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। यहां बात एक और देखो, O minus O minus O minus है, यहां भी रेजोनेंस है, यहां भी रेजोनेंस है, यहां कैसा रेजोनेंस है, क्रॉस रेजोनेंस, यहां कैसा रेजोनेंस है, सिंपल रेजोनेंस, बोलो हम्म सही है ना, क्रॉस सिंपल याद आया, क्रॉस, क्रॉस रेजोनेंस का एक बार थोड़ा सा बता दे रहे हैं, ठीक है। और एक ये क्रॉस है और ये क्या है, सिंपल, ठीक है ना। तो ये एक लाइन लेंथ में चलेगी, एक सीध में, और ये दो तरफ हो गया इन्वॉल्व, तो ये हो गया क्रॉस रेजोनेंस, ठीक है। तो यहां क्रॉस और यहां क्या है, सिंपल स्टेबिलिटी ऑर्डर। और यहां कोई रेजोनेंस है, देखो ये देखो निगेटिव चार्ज किसी के साथ, नो रेजोनेंस, नो रेजोनेंस, तो सबसे अधिक सिंपल वाला, फिर क्रॉस वाला और नो रेजोनेंस, तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर सी बी और फिर क्या हो गया ए, सी बी ए। देख लो ध्यान से, कोई रेजोनेंस नहीं है इसमें, और रेजोनेंस स्टेबिलिटी के रूल वगैरह भी आप ध्यान से देख लेना काम। नेक्स्ट चलें क्वेश्चन, बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ क्या किस किस की बात कर रही है? इसमें कह रहा है निम्न यौगिक को सी ओ एच आबंध लंबाई के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। मेथेनॉल है, फिनॉल है, पैरा एथॉक्सी फिनॉल है, ठीक है, बोलो पैरा एथॉक्सी फिनॉल, तो C S three O H para ethoxy phenol, ठीक है, और फिर है फिनॉल, ठीक है। इधर एक हल्की सी बात सुन लो, ओ एच है, ओ एच है, देखो रेजोनेंस ओ एच यहां में लगा दिया ओ सी एच थ्री, हम्म, और यहां लगा दिया एन ओ टू। इसने दिया, इसने खींच लिया, इसने दिया, इसने भी दिया। रेजोनेंस अच्छा कहां हो रहा है? इसको हमने किसी को धक्का दिया और वो खुद उधर, हमने इधर से धक्का दिया और कोई उधर से खींच रहा है तो अच्छा हो गया फोर्स। और हमने इधर से धक्का दिया, उधर से किसी ने धक्का दिया तो ये फोर्स अच्छा नहीं हुआ, ठीक है ना। तो रेजोनेंस बढ़ने से जनरली बॉन्ड लेंथ क्या होती है, कम होती है, ठीक है। ये बात तो अलग केस, इधर आ जाओ, इसको हम मिटा दे रहे हैं, ठीक। ये तो रेजोनेंस की बात कही, कहां रेजोनेंस अच्छा कहां बुरा। अब बॉन्ड लेंथ, इसमें कोई रेजोनेंस है? नो रेजोनेंस। इसमें रेजोनेंस इसके रिस्पेक्ट में कम है क्योंकि ये तो दे रहा है, इधर आगे कोई, इधर इसका अपोज करने वाला कोई नहीं है इसमें, बोलो। तो प्लस are यहां पे अपोज करने वाला कोई है, यहां पे, यहां कोई अपोज करने वाला नहीं है, तो यहां कम रेजोनेंस है, लेस रेजोनेंस, इसके कंपेयर में लेस रेजोनेंस है, रेजोनेंस लेकिन लेस रेजोनेंस है, ठीक है। तो सबसे अधिक बॉन्ड लेंथ सी ओ इसकी आ जाएगी, सी ओ एच पूछा ना, इसकी अधिक, फिर इसकी, और सबसे कम फिनॉल की। तो आंसर क्या हो जाएगा, मेथेनॉल, पैराएथॉक्सीफिनॉल और फिर फिनॉल। गौर से पकड़ो बात को, अरे पकड़ रहे हो बात, जिसमें रेजोनेंस नहीं था तो बॉन्ड लेंथ, भाई सिंगल, भाई सिंगल की तो बॉन्ड लेंथ नॉर्मली चलो छोड़ो, सी सी सिंगल बॉन्ड है, बॉन्ड लेंथ कितनी होती है 1.54 और डबल बॉन्ड 1.34, रेजोनेंस में हो जाएगी तो बॉन्ड लेंथ 1.54 1.34 के बीच में हो जाएगी, ये तो हो गया। तो वही बात है यहाँ पे, तो इसमें थोड़ा कम रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस अधिक है, इसलिए इसकी बॉन्ड लेंथ, इसकी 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 बात कर रहा है तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, कम, ठीक है। कोई लफड़ा, कोई लफड़ा नहीं साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, 16।
सिक्सटीन नंबर की जो बात कर रहा है, सिक्सटीन नंबर की जो बात कर रहा है वो कह रहा है कि इसके मध्य क्षारीयता का बढ़ता क्रम और ये कंपाउंड दे दिया। एक कॉन्सेप्ट आपको पता है, एसिड का कॉन्जुगेट क्या होता है? Weak base. एसिड का कॉन्जुगेट क्या होता है? Weak base. तो हम सब में सबसे अच्छा क्या है, सब में H डाल दें। इसमें H डाल दिया HCN, इसमें H डाल दिया CH4, इसमें H डाल दिया SC triple bond CH, इसमें H डाल दिया CH2 double bond CH CH3, इसमें H डाल दिया CH3 CH CH3 CH3। सबने हमने एसिड बना, हम एसिड कर लेंगे, उसका कॉन्जुगेट क्या होता है? वीक बेस, ठीक है ना। एसिड का कॉन्जुगेट क्या होगा? Weak base. तो इसमें देखो अब एस करेक्टर, एस करेक्टर यहां क्या है? SP, ये कार्बन भी क्या है? SP। S character बढ़ेगा बेसिटी, एस करेक्टर बढ़ेगा एसिडिटी बढ़ेगी, एस करेक्टर बढ़ने से एसिडिटी बढ़ेगी, बिल्कुल सही बेटा, तो एसिडिटी बढ़ेगी। तो अब ये दोनों में एस करेक्टर है, दोनों में एस करेक्टर बराबर है, एस पी एस पी हो गया ना। अब यहां एन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है ना, यहां एन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, तो HCN और HC triple bond CH में कौन अधिक एसिडिक होगा? HCN। तो HCN, हम पहले एसिडिटी की बात कर रहे हैं, एसिडिटी सबसे अधिक हो गया HCN, फिर HC triple bond CH, बोलो। फिर यहां पे CH2 double bond CH CH double bond CH2, ठीक है ना, CH3, यही तो है ना, देख लो CH3, हम्म, फिर क्या आया CH4, और लास्ट में हो गया CH3 CH CH3। Question ऐसा ही पूछ सकता है कि एसिडिटी का ऑर्डर, तो ये आपका एसिडिटी का ऑर्डर। हाँ, अब एसिड का कॉन्जुगेट क्या होता है? Weak base. एसिड का कॉन्जुगेट क्या होगा? Weak base. तो ये इसका कॉन्जुगेट क्या होगा? इसका कॉन्जुगेट वीक बेस, इसका कॉन्जुगेट क्या होगा? Weak base. तो हमें तो वही पूछा है ए बेसिटी, तो बेसिटी का जो ऑर्डर होगा, इसको मिटा दें, बोलो पहले देख लो इसको, तो बेसिटी का जो ऑर्डर होगा, ये तो गया एसिडिटी, इसी का उल्टा क्या कर दोगे, इसके कॉन्जुगेट का उल्टा क्या हो जाएगा, बेस। तो ये मिटाया हमने, बेसिटी का जो ऑर्डर हो जाएगा कॉन्जुगेट वीक से स्ट्रॉन्ग सबसे अधिक हो जाएगा वन, फिर हो जाएगा फोर, कॉन्जुगेट बेसिटी की बात कर रहे हैं फोर, फोर के बाद हो जाएगा टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फाइव, यही तो है। सिक्सटीन का आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। देख लो H C N more acid, तो इसका कॉन्जुगेट क्या हो गया, वीक बेस। हाँ, तो यही दो ऑप्शन में फिर आ गए अपने, थर्ड और फोर्थ, फर्स्ट, तो थर्ड और फर्स्ट में third S C triple bond C H. तो एसिड बना लो, इसका एच डाल लो, एसिड बना लो, और उसका कॉन्जुगेट क्या होगा, weak base. H C N strong acid है इसमें सबसे में, तो इसका कॉन्जुगेट, उसके बाद से ट्रिपल बॉन्ड आ गया, ज्यादा आगे लफड़े करने की जरूरत ही नहीं थी। बोलो ठीक है, कोई दिक्कत? तो अपने ये सब चीजों पे एक बार विशेष ध्यान दो कि एसिड अपने भाई सब पढ़ लिया आप लोगों ने, सब पढ़ लिया, अब एग्जाम देने जाना है, क्विक रिवीजन करनी है। तो एसिडिक स्ट्रेंथ हम hydrocarbon, phenol, alcohol, carboxylic acid ये कंपलसरी कर लेंगे, एमीन और इंटेक्स्ट आउट सब क्वेश्चन ऑप्शन कर लेंगे। बेसिटी में एन कंटेनिंग पे बात कर लेंगे, एन कंटेनिंग वाले चैप्टर को उठा लेंगे, ठीक है ना। और एसिड का कॉन्जुगेट वीक बेस होता है, ये सब अपने लगा के काम फाइनल। बॉन्ड लेंथ की बात करेंगे, bond length resonance, bond length को जनरली रेजोनेंस कम करता है, मोर रेजोनेंस लेस रेजोनेंस देख लेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सबसे छोटा सीसीएल आबंध, सबसे छोटा सीसीएल आबंध, तो जिसमें अभी वो बात करी ना, हमने इधर से धक्का दिया वो उधर से खींच रहा है, अच्छा काम हो गया, रेजोनेंस अच्छा हो गया। हमने इधर से धक्का दिया वो उधर से, तो रेजोनेंस बुरा हो गया, रेजोनेंस बुरा हो गया। हमने धक्का उधर से कोई खींच रहा है, रेजोनेंस अच्छा, और रेजोनेंस अच्छा, बॉन्ड लेंथ कम। बोल बेटा, बेटा बेटी सब ध्यान दो, इधर से धक्का उधर से धक्का, रेजोनेंस अच्छा, इधर से धक्का उधर से अपोज, रेजोनेंस बुरा, रेजोनेंस अच्छा, बॉन्ड लेंथ कम। इधर आ जाओ, इसने दिया, ठीक है, सी एच थ्री ये भी धक्का दिया, उतना अच्छा रेजोनेंस नहीं। इसने दिया, ये भी दिया, उतना अच्छा रेजोनेंस नहीं। इसने दिया, इसने दिया, ये खींचा, अच्छा रेजोनेंस। इसने केवल दिया, कोई ना खींचने वाला है ना देने वाला। तो अच्छा रेजोनेंस किसमें है? सेकंड में। तो रेजोनेंस अच्छा होगा, बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। अच्छा रेजोनेंस बॉन्ड लेंथ को क्या करेगा? कम करेगा। बोलो, शानदार क्वेश्चन है, कर लोगे? अच्छा रेजोनेंस बॉन्ड लेंथ को क्या करता है? कम करता है। इस बात को फोकस करो बेटा, ठीक है? कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बेसिटी, सिंपल सा क्वेश्चन फिर है, हम्म, लेकिन यहां पे एक डिटेलिंग अपने को देनी पड़ेगी। चलो भले बात करते हैं बेसिटी। हम्म, अब देखो एनिलीन। अब जिस बात को हम कहते आ रहे हैं ये कॉपियों में नोट करके लिखाया गया होगा, हम अभी बोलेंगे तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। ये है एनिलीन, पिरिडीन, सिंपल एमीन जिसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, ये है पायरॉल। अब दो में रेजोनेंस है, लोन पेयर रेजोनेंस में, लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, यहां भी लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है। तो सर आपने तो बताया था अगर एक लो रेजोनेंस है तो बेसिटी कम हो जाएगी, लेकिन यहां तो दोनों में रेजोनेंस है, यहां तो दोनों में रेजोनेंस है। अब क्या करेंगे सर? तो हम बता रहे हैं क्या करेंगे। देखो इन दोनों में देखो, इस, इसमें लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है, डबल बॉन्डेड एटम का लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा बेटा। एक कौन सा अनुकूल प्रोटोनीकरण के लिए था, वहां भी बात करी थी, डबल बॉन्डेड एटम का लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, क्योंकि कर दिया तो हाइब्रिडेशन sp और sp तो स्ट्रक्चर लीनियर, और लीनियर हो जाएगा तो रिंग टूटने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, अपने किसी को तोड़ना नहीं है। खैर इधर आ जाओ, ये है एमीन, ठीक है, इसमें भी लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, इसमें भी लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, लेकिन इसका हाइब्रिडेशन क्या होगा? sp2, क्योंकि हाइब्रिडेशन जब लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो उसको हाइब्रिडेशन में काउंट करेंगे, काउंट करेंगे, इसका हो गया sp2, इसका हो गया sp3, सॉरी इसका sp2 हो जाता तो इसमें S, sp हो जाता, लेकिन यहां लोन पेयर काउंट करेंगे तो sp1 p2, sp2 हो गया, और इसका हाइब्रिडेशन क्या हो गया? sp3। इसमें लोन पेयर रेजोनेंस में है, इसमें लोन पेयर रेजोनेंस में है, तो ये बात तो तय हो गई। ये दोनों लास्ट में रख देते हैं, सेकेंड और थर्ड में कौन अधिक बेसिक होगा? थर्ड, क्योंकि एस कैरेक्टर बढ़ेगा तो बेसिटी क्या होगी? कम होगी, तो थर्ड के बाद सेकेंड, ये तो फिक्स हो गया। अब बारी आती है एनिलीन और पायरॉल, ठीक है, इसमें हम इसको डिलीट करते हैं, यहां आते हैं एनिलीन और पायरॉल। ये है एनिलीन, ये है एनिलीन और ये है पायरोल, दोनों में रेजोनेंस आ गया ना, तो इसको हमें थोड़ा सा डिटेलिंग की बात करनी पड़ेगी। ये है पायरोल, ठीक है। तो हम एकदम मूल बेसिक पे जो क्लास सिक्स सेवन एट नाइन के पूछा जाता तो बेसिटी क्या है, तो जो H प्लस आसानी से ले ले वो बेसिक है, जो H प्लस आसानी से दे दे वो एसिड है, यही बोलते थे। तो यहाँ H प्लस डाल के देखो, H प्लस डाला तो ये क्या हो गया, एन एस थ्री प्लस, बोलो बेटा एन एस थ्री प्लस, इसमें H प्लस डाला एन एच एच प्लस, यही हुआ। ये देखो ये एरोमेटिक है, क्या है, एरोमेटिक। H प्लस लेने के बाद भी क्या रह गया, एरोमेटिक। ये एरोमेटिक है लेकिन ये क्या हो गया, sp3, H प्लस लेने के बाद क्या हो गया, नॉन एरोमेटिक। H प्लस लेने के बाद क्या हो गया, ये नॉन एरोमेटिक। इस वजह से यहां नोट करके बात को लिख लो, एनिलीन अपने लिख लोगे, H प्लस लेने के बाद एरोमेटिक एरोमेटिक बना रहा, एरोमेटिक से क्या हो गया, नॉन एरोमेटिक। तो aniline is more basic than pyrrole. क्या है, aniline is more basic than pyrrole. क्यों? क्योंकि एनिलीन H प्लस लेने के बाद एरोमेटिक बना रहा और पायरोल H प्लस लेने के बाद एरोमेटिक नहीं हो गया, क्या हो गया, नॉन एरोमेटिक। ये बात समझ गए? आराम से देख लो इसको, पॉज करके देख लो, पहले तो खुद ही करते इसको, फिर अपने देख लो Solution क्या है। ठीक है बेटा, इसको मिटाते हैं, मूल क्वेश्चन पे आते हैं। ये है, अब एनिलीन पायरोल को आपने डिसाइड कर लिया, अब इसमें हम फाइनल लिख दे रहे हैं। इन दोनों में एस करेक्टर, ये हो गया sp2, ये हो गया sp3, हाँ ये दोनों रेजोनेंस है। तो एनिलीन पायरोल में कौन हो गया, एनिलीन। तो मुद्दे बेसिटी का सबसे अच्छा, सबसे अधिक कौन हो गया, थर्ड, फिर हो गया सेकेंड, फिर एनिलीन पायरोल में कौन होगा, फर्स्ट, फिर फोर। रीजन बता चुके हैं अपने, थर्ड सेकेंड फर्स्ट फोर, कौन सा होगा आंसर, फोर नंबर। आंसर कौन सा होगा बेटा, फोर। इसमें इसमें दोनों में रेजोनेंस है, तो हम इसमें बेसिक डिफिनीशन से गए। बेसिक डिफिनीशन H प्लस देने के बाद कौन एरोमेटिक बना रह गया, तो एनिलीन और पायरोल में कौन अधिक बेसिक है, एनिलीन। सेकेंड और थर्ड में एस करेक्टर से देखा गया, सेकेंड और थर्ड दोनों में लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है, तो एस करेक्टर से देखा गया कौन अधिक बेसिक है, बस यही मुद्दा है। तो सेकेंड थर्ड में एस करेक्टर से और फर्स्ट और फोर्थ दोनों में रेजोनेंस हो रहा था, तो हम लोन पेयर डीलोकलाइज हो रहा था, तो उसमें H प्लस डाल के देख लिया, जो एरोमेटिक से एरोमेटिक बना रहता है वो बेसिक अच्छा होगा, तो इसीलिए एनिलीन और पायरोल में कौन अधिक बेसिक होगा, एनिलीन।
बोलो बेटा, एनिलीन पायरोल में कौन अधिक बेसिक होगा? एनिलीन। तो अपनों ने बात करी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? फोर्थ। तो रिव्यू ध्यान से सुन लो, GOC में अपने को क्या क्या पूछ सकता है JEE Main या एनटीए। पहले तो इंडक्टिव इफेक्ट, सिंपल सा इंडक्टिव इफेक्ट देखा, हाइपर कॉन इंडक्टिव इफेक्ट का ऑर्डर, इंडक्टिव इफेक्ट का ऑर्डर याद रहे आपको। हाइपर कॉन्जुगेशन कौन शो करता है ये ध्यान रहे, हाइपर कॉन्जुगेशन की एप्लीकेशन, एल्कीन, ये बात पे आ गए। रेजोनेंस में आ गए, रेजोनेंस स्टेबिलिटी रूल आपको आना चाहिए। रेजोनेंस स्टेबिलिटी रूल वही जिस पे कोई चार्ज नहीं है सबसे अधिक, फिर मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड को मोर स्टेबल बनाता है। फिर जैसे जैसे क्या होता है, चार्ज सेपरेशन होता है, स्टेबिलिटी कम होती है, और सबके कहानी के साथ ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट सब में क्या होना चाहिए, कंप्लीट। फिर रेजोनेंस में और क्या दे, रेजोनेंस एनर्जी पढ़नी है, resonance energy directly proportional to stability, ध्यान है ना। फिर इसमें एरोमेटिक कंपाउंड, फिर इसमें कॉन्सेप्ट बॉन्ड लेंथ, हाँ आईआईटी के बच्चे एसआईआर इफेक्ट वगैरह पढ़ लेना क्योंकि उसमें आ सकता है, मेडिकल में कोई बहुत जरूरत नहीं है। फिर एसिड, एसिड बताया तीन JEE Main के लिए, एडवांस के लिए तो आगे का मैटर जो भी है बहुत सारे करने हैं आपको। एसिड के लिए कार्बोक्सिलिक एसिड, फिनॉल, अल्कोहल और एल्काइन। बेसिसिटी के लिए एन कंटेनिंग, बोलो। फिर अपने इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी, ये कार्बन आयन की स्टेबिलिटी, कार्बीन, नाइट्रीन, बेंजाइन हल्का फुल्का आप कर लेना, ठीक है ना। इतनी बातें तो आपको GOC में कंपलसरी ध्यान रखनी है, ठीक है ना। हाँ, न्यूक्लियोफिलिसिटी भी ध्यान रखनी है, लीविंग ग्रुप ध्यान रखना है, लीविंग ग्रुप ध्यान है ना। अच्छा, जो निकलने के बाद इतना अधिक स्टेबल हो कि आए ना, मतलब स्टेबिलिटी ऑफ कार्बन आयन देखना है उसमें, हाँ। तो आपने जल्दी से रिवाइज कर लिया, कॉपी खोला एक बार को रिवाइज कर लिया, फिर ये आपको NEET के बच्चा या अठारह क्वेश्चन हो सकता है दो तीन तक आ जाए सीधा, ठीक है। तो इसको बेटा आराम से एक एक क्वेश्चन को आप कर लेना, पहले तो आपने कोशिश करना है खुद करके, फिर तुरंत Solution देख के इस पर बात करें, कर लोगे अच्छा। तो इसमें जितना हो सके, जितने क्वेश्चन थे आपके दो, जो एनटीए जिसने बनाई है, जो एनटीए द्वारा जो गवर्न हुई एग्जाम, वो आपको करा दिए गए हैं, आप इस पर कोशिश करना। इसके अब इर्द गिर्द अपने बात बोली है, आप उसको थ्योरी बताई है, आप उसके इर्द गिर्द एनसीईआरटी में जो और है इंटेक्स के क्वेश्चन, वो जैसे बेसिटी के दो चार क्वेश्चन है तो इंटेक्स में भी दे रखे हैं क्वेश्चन, तो उसको लेके आप कर लेना एक बार को, ठीक है, कर लोगे। Thank you, best of luck.